पैसे की लेंदेन को लेकर दो पक्षों में विवाद हो गया जिसके चलते एक पक्ष ने मार्पीट की वीडियो बनाकर सोचल मीडिया पर बाइरल कर दी पुलिस मामले की जांच में जुटी हुई है वहीं पीड़ित ने अभी तक पुलिस में शिकायत दर्ज नहीं कराई कि खोके को किराय पर ले हुए और उसमें सैलून की दुकान खोले हुए है पास में अमान सिंग चाय की दुकान खोले हुए है अमान सिंग का आरोप है कि बुद्वार को दो पहर में वे घर चला गया था तभी राजेश ने उसकी गुल्लक में से 3000 रुपए उठा लिये राजेश के भाई ने बना कर सोशल मीडिया पर वाइरल कर दिया फिल्हाल गुरुवार की दोपहर तक राजेश ने पुलिस में शिकायती पत्र नहीं दिया था चौकी इंचार्ज बासी सुजीत कुमार मिश्रा ने बताय कि दो दुकान दारों में पैसे के लेंदेन को मार पीड की जानकारी मिलने पर जाच की गई पीडित से शिकायती पत्र मांगा गया